जी हाँ, फाइनली आ गई है वो घड़ी, जिस खड़ी का रहता है हर ट्रेवलर को इंतजार। आज मैं आई हूँ उत्राखन के पंच केदारों में से एक और दुनिया के सबसे उचे महादेव के मंदिर के दर्शन करने। और वो मंदिर है पावन तुंगनात। सुबह चार बजे ही उठकर मैं लगभख चै बजे तक तुंगनात जाने के लिए रेडी थी। अभी जो है चाय और फिल्का फिल्का नास सब्सक्राइब, फिर जाओंगे ट्रैक के। क्योंकि दोपहर की तेज धूप लगने से पहले ही मैं चार किलोमीटर का ट्रैक कर ऊपर पहुँच जाना चाहती थी। लगभख सबाच छै बजे मैंने चोपता मार्केट से बड़े ही जोश के साथ ट्रैक स्टार्ट कर दिया। अब लेंगे हमाँ से स्टिक यामारा साहरा रहेंगे। नीचे मार्केट से ही आप ट्रैकिंग के शूज, स्टिक आधी रेंट पर ले सकते हैं। तो यहाँ पर स्टार्टिंग पॉइंट से कुछ दूरी पर एक छोटा सा मंदिर है। अभी थोड़ी थोड़ी बरफ के रिये रास्तों में, आगे चलने पर शायद और बरफ में लेगी। यह मेरी लाइफ का फस्ट ऑफिशिल ट्रैक है, तुमनात चंचुला ट्रैक। दुनिया के सबसे उचे शिव मंदिरों में एक तुमनात मंदिर के दर्शनों का मैं पिछले एक साल से प्लान कर रही थी। लेकिन किसी न किसी कारण वैस वह प्लान दूर जाता रहा। जो जो और हाइट पर जा रही थी, गुलाबी फूलों की खुश्चबू से पूरा रास्ता महकता जा रहा था। सुबह के टाइम पर ठंडी हवा भी काफी तेज थी। तुंगनात उत्राखन राज्य के रुद्ध प्र्याग जिले में स्थित एक परवत है और इसी परवत पर बसा है तुंगनात मंदिर। ये पंच केदारों में से सबसे उचाई पर बना मंदिर है। इसकी हाइट लगबग 12,000 फुट है और ये मंदिर हजारों साल पुराना बताया जाता है। लगबग आदा किलोमेटर ही उपर चड़ने के बाद अब थकान लगने लगी थी जो मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था। इसका रीजन शायद पत्थरों के रास्तों की खड़ी चड़ाई और सुबह सुबह हवा की बरफीली ठंड थी। लेकिन उपर चड़ने के साथ ही अब हिमालय के दर्शन भी काफी क्लियर हो रहे थे। एक किलोमेटर के ट्रैक पे केवल एक छोटा सा धाबा दिखा जो अभी ओफ सीजन के चलते बन था। लगभव एक किलोमेटर का ट्रैक में कड़ चुकी हूँ और मेरी पीछे आप देखेंगे तो एक बहुत बड़ा बोहाल है यानि कि बहुत बड़ा आपको घास का मैदान दिखाई देगा और उसकी पीछे हिमालय की चोटिया। रास्ते पर अब बर्फ भी जादा मिलने लगी थी। वैसे तो पूरा रास्ता पत्थरों का बना था। लेकिन बीच बीच में छोटे मोटे शॉर्टकट भी आप ले सकते हैं। तो अभी मैंने एक शॉर्टकट मारा है। यह जो रास्ता उधर से होके जा रहा है। इसको मैंने सीधे यहां से तै किया। तो अब थोड़ी थकान लग गई है। तो अभी मैं एनर्जी बार लेके आई थी दिल्ली के एनर्जी बार जो अब काम आ रहे। तो अभी इसे खाके फिर आवी की फ्रैकिंजे स्टार्ट करें। लगभग डेट किलोमेटर चलने के बाद बंगाल से आई लड़कियों का एक गुरूप दिखा। जिन्होंने शायद मुझसे काफी पहले ही ट्रैक शुरू कर दिया था। लेकिन जादा थकान और बार बार रेस्ट के लिए रुकने की वज़े से ट्रैकिंग में थोड़ा पीछे हो गई। और भला जल्दी भी किस चीज़ की। ऐसे व्यूज के साथ दुनिया के सबसे उचे महादेव मंदिर के दर्शन करने का मौका कहां बार बार मिलता है। अब हर तरफ बर्फी बर्फ दिख रही थी और धूप भी नजदीक आने लगी थी। तब ही रास्ते के उपर एक मोड दिखा और वो भी अपनी धुन में मगन नज़र आ रहा था। यह शायद क्या मालूँ महादेव की धुन में मगन हो। लेफ राइट लेफ राइट की तीन किलोमेटर चड़ाई के बाद इस ट्रैक में आता है वो मोड जो आपकी थकान को दूर कर देता है। आपका मन बस यहाँ पर बैट के आसपास के माहौल को देखने का होता है। यह वो मोमेंट था जिसने मेरे इस सीजन में इस मन्त पर यहाँ आने के डिसीजन को सही साबित कर दिया। क्योंकि अगर मैं यहाँ एक महने बाद आती तो शायद चारों तरफ से घिरीवी बर्फ नहीं देख पाती। अब यहाँ से आगे का रास्ता पूरा बर्फ से धका हुआ था। तो अब तीन किलोमेटर का ट्रैक पूरा हो चुका है। एक किलोमेटर का और बचा है और अब यहाँ से मंदिर भी दिखने लगा है। धूप आने के कारण बर्फ थोड़ी थोड़ी पिघल गई थी जिसकी वज़ा से रास्ता सिलिपरी हो गया था। पत्थर का ट्रैक ना दिखने की वज़ा से लास्ट का आधा किलोमेटर का रास्ता आपको गैसी करना पड़ता है। क्योंकि इस मौसम में यहां पर काफी बर्फ कीरी रहती है। तुम्नात मंदिर की ओर जाते हुए बीच में एक कुंड पढ़ता है आकाश कुंड अभी जो है पूरा बर्फ जमा ओर किया है। और यहां से यह रास्ता जा रहा है तुम्नात मंदिर को। साड़े तीन चार घंटी की ट्रैकिंग के बाद इस ट्रैक की वो लास्ट की कुछ सीडियां चड़ते ही मुझे जिन्दगी के पहले पंच केदार के दर्शन होई और मन में खुशी इतनी थी कि मैं ठंड की परवा किये बिना ही वही मंदिर के पास बड़ी बर्फ में बैठ गई फाइनली पहुँच गया है तुंगनात मंदर जितना इजी लग रहा था या बाकी वीडियो में देखा था उत्ता था नहीं क्योंकि जग़ जग़ पे बर्फ बहुत स्लिपरी थी तो बड़े संबल संबल के आना पड़ रहा था बट फाइनली ज़ो है तुंगनात मंदर पहुच गया है पूरे रास्ते खड़ी चड़ाई थी लेखिन मज़ा आ गया व्यूज को देखते देखते उपर चलती गई और फाइनली ज़ो है मंदर पहुच गई हमारी कैमरा टीम के लिए यहां पहुचना थोड़ा मुश्किल था वह यहां आते आते जो हैं 1.5 लीट स्किट खा चुकिया है और अब भी जो है वो मांग रहे हैं कि पानी यह और चाहिए बट अभी थोड़ा पानी बजा के रखना क्योंकि नीचे जाते वे थोड़ी धकान लगीगी पंच केदारों में से तृतिय केदार नाम से प्रसिद स्तुमनात की स्थापना कैसे हुई इसके पीछे भी एक रोचक कहानी है कहा जाता है कि महाभारत के युद्ध के बाद पान्डव अपनों को मारने की किल्ट में काफी परिशान थे और इसके बाद वो महरसी व्यास के पास गए तो महरसी व्यास ने उन्हें कहा कि आपकी मदद सिर्फ भगवान शिव ही कर सकते हैं इसके बाद वो भगवान शिव को मिलने हिमालय पहुँचे लेकिन महाभारत के युद्ध के चलते भगवान शिव पाड़ों से पहले से ही नाराज थे और उन्होंने भैसों के जुंड में भैस का रूप धारण कर चुपके से निकल गए लेकिन पाड़ों ने तब भी हार नहीं मानी उन्होंने भगवान शिव का पीछा किया और पाड़ों को देखकर भगवान शिव ने अपने शरीर के पांच हिस्से पांच जगह पर छोड़े और ये हिस्से जिन पांच जगों पर गिरे वे बाद में पंच केदार कहला है और इस जगा यानि कि तुंगनात में बाहू यानि भगवान शिव के हाथ का हिस्सा है और जिसमें पांड़ों ने बाद में मंदिर का निर्मान किया और इस जगत उंगनात में भगवान शिव के बाहू यानि हाथ का हिस्सा इस्थापित है लगबग दो तीन घंटे मंदिर में बिताने के बाद अब मैं मंदिर के निचले हिस्से में बने कुंड की तरफ चली गई दो पहर हो गई थी और लोग बढ़ते जा रहे थे ओफ सीजन में मैंने इतनी भीड एक्सपेक्ट नहीं की थी इसी पॉइंट से चंद सिला के लिए भी रास्ता जाता है जो यहां से लगबग देट किलोमेटर दूर है रास्ते की बर्फ में फिसलन होने की वज़े से और मेरे पास प्रॉपर ट्रेकिंग टूल्स ना होने की वज़े से मैंने चंद सिला ना जाने का डिसिजन लिया वापस चोपता जाने से पहले आकास कुंड के सामने ही बैट मैं सामने खड़ी हिमाले की उची पीक्स और पहाडों को जी भर के देख लेना चाहती थी तुंगनाथ चंद सिला से दिखने वाली चोटियां नंदा दीवी, तृशूल, केदार, बंदर पूँच और चौखंबा पीक्स आदी है तुंगनाथ की ये ट्रैक मेरी एक्सपेक्टेशन से कई जादा डिफिकल्ट रही लेकिन यह अभी एक शुरुआत थी इस ट्रैक से मुझे यह रियलाइजेशन ज़रूर हुआ कि बाखी के चार-पंच केदारों की ट्रैकिंग के लिए मुझे काफी प्रपरेशन की जरूरत पड़ेगी तो यहाँ पर थोड़ा समल के जाने की जरूरत है क्योंकि जो बरफ है वो इकदम टाइट है और बहुत सलिप्री अब मैं चोपता से सारी गाउं के लिए निकल पड़ी क्योंकि अगली सुबह मुझे सारी गाउं से देवरिया ताल के ट्रैक के लिए निकलना था